बिजली को लेकर केंद्र के मसौदे पर अब नया संग्राम छुड़ गया है दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केज्रिवाल ने केंद्र के इस मसौदे को ड्रैकोनियन कानून करार दिया है केज्रिवाल ने कहा है कि अगर ये मसौदा लागू हो जाता है तो बिजली पर राजिस सरकारों का अधिकार खत्म भुजाएगा और इस से संबंधित सभी पॉलिसी मैटर पर फैसले लेने का अधिकार केंदर के बाद चला जाएगा पहली बार बिजली के चेक्टर में पुलीस को कम्प्लीट पावर दी जा रही है एक तरफ जहां बिजली कम्पनियों के उपर किसी किसम की जवाब दे ही नहीं है दूसरी तरफ अब पहली बार एक सेक्शन इंट्रड्यूस करके जैसे कोई नॉमल चोड़ी में पुलीस आपको गिरफतार कर सकती है अगर आपका थोड़ा सा मीटर टेमपर मिला अगर आपका थोड़ा सा कुछ भी गड़बर मिला तो पुलीस आके आपको सीधे गिरफतार कर सकती है सी आर पीसी और आई पीसी की सारी पावर्स के तहर पुलीस को ये सारी पावर्स दी जारी है जिसकी वज़े से ये बहुत ही ड्रैकोनियन एक्त बनी जाएगा और पूरे देश के अंदर किसानों का बुरा हाल हो जाएगा आज बहुत सारे राज्यी हैं जो किसानों को फ्री बिजली देता है बहुत सारे राज्यशे हैं जो पचास पैसे यूनिट लेते है वो इसलिए क्यूंकि वो फिर इंडस्ट्री वालों से 12 रूपई उनिट ले ले लेता है तेरा रूपई उनिट ले ले लेता है वो सब खतम हो जाएगा किज्रिवाल ने इस मसाओदे को केंद्र की साजश करार दिया है मुख्यमंतरी ने कहा है कि अगर ये मसाओदा लागू हो जाता है तो अब तक दी जा रही राजिस सरकारों की सबसिडिये खत्म हो जाएगी और बिजली के कीमतों में चार से पांच गुणे का इज़ाफा हो जाएगा इनसे रफैल डिल तो संबाले नहीं जा ली इनसे aviation sector का घाटा पूरा हो गया, air India का घाटा पूरा हो गया बैंकिंग सेक्टर का घाटा पूरा हो गया, 10 लाग करोर का banking मतलब बाकी घाटे तो पूरे कर ले तो ये और ले लिया इन्होंने अपने हाँ उपर बहराल आने वाले दिनों में विजली पर अधिकारों की जंग और तेज होगी क्योंकि CM किज़वाल ने साफ कर दिया है कि इस मसले पर वे देश के सभी मुख्यमंत्रियों से मिलेंगे और इस मसौदे का विरोध करने की अपील करेंगे दिल्ली तक के वीडियोस को देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं